नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RB ETech YouTube channel और मैं हूं आपका अपना दोस्त आरबी सिंह। हमेशा की तरह आज फिर हम हाजिर हैं एक नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानकारी लेंगे centrifuge filter के बारे में। Centrifugal filter डीजल इंजन के लुब्रिकेटिंग ऑयल को filter करता है और ये filter जो है Centrifugal force के सिद्धांत पे कार्य करता है। साथ ही जानेंगे इस filter की सर्विसिंग और मेंटेनेंस के बारे में और जानकारी लेंगे कि किस तरीके से centrifugal filter जो है ऑयल रिप्लेसमेंट के इंटरवल को इंक्रीज़ करता है। तो दोस्तों, centrifuge filter के बारे में पूर्ण जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहें। चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सामने जो आप देख रहे हैं यही है centrifuge filter. Centrifugal filter की सर्विसिंग करनी होती है बी चेक के दौरान। और ये इंजन है ग्रीव्स का T B D four V twelve engine, यानी बारह सिलेंडर का इंजन है जो कि पाँच सौ के वी अल्टरनेटर के साथ लगा हुआ है। इसका बी चेक हो रहा है, उसी के दौरान इसका centrifugal filter भी क्लीन किया जा रहा है। जैसा कि दोस्तों क्लैंप निकल चुका है जो कि दस एम एम के नट के साथ लगा रहता है। अब इसका खोला जा रहा है top bearing housing cover plate. Cover plate और हाउसिंग के बीच में सीलिंग के लिए ओरिंग लगी रहती है। इसी कवर प्लेट में इसका बुश लगा रहता है। इंजन के चलते समय जो हमारा centrifuge है ये 4000 से 6000 आरपीएम के बीच में रोटेट करता रहता है अकॉर्डिंग टू Oil pressure. इसका टॉप वाला जैसे कि बेरिंग जो है टॉप कवर प्लेट में लगा रहता है तथा बॉटम का बेरिंग जो है इसके हाउसिंग में लगा रहता है। दोस्तों, filter खुल करके बाहर आ गया है। इसके ऊपर लगा हुआ जो नट है उसको हम 32 एम एम की रिंग की मदद से खोल देंगे। ये नट बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होता है, इसको हम वाइस में फंसा करके भी खोल सकते हैं। जैसा कि दोस्तों centrifugal filter जो है हाई स्पीड में चलता है, इसलिए इसकी प्रॉपर बैलेंसिंग होती है। बैलेंसिंग के समय इसके रोटर तथा इसकी हाउसिंग के ऊपर में एरो मार्क लगा दिया जाता है और filter की असेंबली के समय इन दोनों मार्कों को मैच कराना रहता है। 32 एम एम स्पिनर की मदद से इसका नट खोल दिया गया है। अब इसकी कवर प्लेट को अलग कर दिया जाएगा। इसके लिए थोड़ा सा प्रेस करना रहता है और ये कवर प्लेट बाहर निकल जाती है। और कवर प्लेट निकलने के बाद में जो चैम्बर दिखता है ये होता है क्लीन oil chamber. टॉप वाले पोर्शन में Centrifugal force द्वारा ऑयल को क्लीन किया जाता है। क्लीन ऑयल जो ड्रेन हो जाता है इस चैम्बर में और यहाँ से ऑयल जो है नोजल के थ्रू ड्रेन हो जाता है इसके सम्प में। यानी centrifugal filter के अंदर में दो चैम्बर होते हैं। टॉप वाले चैम्बर में ऑयल जो है क्लीन होता है, क्लीन ऑयल ड्रेन हो जाता है नीचे वाले चैम्बर में और यहाँ से इसके जो रोटर में है दो नोजल लगे रहते हैं जिसके थ्रू ये सम्प में ड्रेन हो जाता है। जैसा कि दोस्तों centrifugal filter डिसमेंटल हो चुका है, जैसा आप देख पा रहे हैं इसमें काफ़ी स्लज जमा हुआ है। Filter की असेंबली के समय इस हाउसिंग में एक पेपर की स्लीव लगाई जाती है। इंजन के चलते समय ये हाई स्पीड में रोटेट करता रहता है। इंजन में लगा हुआ ऑयल पंप का जो डिस्चार्ज लाइन होता है वहीं से इसमें प्रेशराइज ऑयल आता रहता है और इसके अंदर प्योरीफायर होने के बाद में इसके नोजल के थ्रू सम्प में ड्रेन हो जाता है।
ऑयल में उपस्थित इम्प्योरिटीज़, कार्बन, डस्ट पार्टिकल्स आज जो हैं भारी होते हैं। Centrifugal force के कारण ये इम्प्योरिटीज़ जो हैं इस पे बाहरी सतह पे लगे हुए पेपर के ऊपर में स्टिक करते रहते हैं। पेपर के ऊपर जो जमा हुई स्लज है जितनी ही मोटी होती है, इसका मतलब उतना ही कंटामिनेटेड इंजन ऑयल इस इंजन में चल रहा है। Degree of oil contamination is indicated by the thickness of sludge layer on the paper sleeve. Housing में जो स्लज डिपॉजिट हुई है इसको क्लीन कर दिया जाएगा। Centrifugal filter के सारे कंपोनेंट प्रॉपर क्लीन कर लिए जाएंगे। उसके बाद इसकी असेंबली करेंगे। जब तक दोस्तों हमारी मेंटेनेंस टीम इसके कंपोनेंट्स की क्लीनिंग करती है तब तक चलते हैं एक नज़र डाल लेते हैं इसके working principle पर। सामान्यतः हम जो ऑयल लेते हैं centrifuge में filter करने के लिए वो लेते हैं ऑयल पंप के आउटलेट लाइन से, या कभी-कभी ये ऑयल कूलर से भी ले लिया जाता है, या filter हेड से इसका कनेक्शन दे दिया जाता है। प्रेशराइज ऑयल हमारा जो है पाइप के थ्रू पहुंच जाता है centrifuge तक। इंटरनल गैलरी बने होने के कारण इस बुश तक ऑयल पहुंचता है और इस बॉटम वाले बुश से ऑयल पहुंचता है रोटर की शाफ्ट के थ्रू टॉप वाले बुशेस तक। जैसा कि इसकी शाफ्ट जो है हॉलो शाफ्ट रहती है तथा शाफ्ट के सेंटर में दो होल रहते हैं जिसके थ्रू ये इसके चैम्बर में ऑयल आता रहता है, यानी प्रेशराइज ऑयल इसके चैम्बर में आता रहता है। जैसा कि इंजन के चलते समय ये filter हाई आरपीएम पे रोटेट करता रहता है। इसके टॉप चैम्बर में जो ऑयल उपस्थित रहता है वो भी हाई स्पीड में रोटेट करता रहता है, जिसके कारण इसके अंदर में centrifugal force क्रिएट होता है। Centrifugal force के कारण ऑयल में उपस्थित इम्प्योरिटीज, जो ऑयल में इम्प्योरिटीज रहती हैं लाइक डस्ट, पार्टिकल्स, कार्बन के कण जो हैं सेंटर से बाहर की तरफ जाने लगते हैं। इसकी दीवार की सतह पे जो पेपर लगा है उसमें जा कर के स्टिक कर जाते हैं तथा क्लीन ऑयल जो है सेपरेटर प्लेट के होल के थ्रू लोअर चैम्बर में ड्रेन हो जाता है। लोअर चैम्बर में लगे हुए दो नोजल की मदद से प्यूरिफाइड जो ऑयल है वो सम्प में ड्रेन हो जाता है। नोजल का हाई प्रेशर ऑयल जो है centrifugal की आउटर केसिंग से टकराता है, उसी के कारण इस filter को रोटेशन मिलती है। यानी जितना ही ज़्यादा इंजन का ऑयल प्रेशर होगा उतनी ही ज़्यादा स्पीड में इसका जो centrifugal filter है रोटेट करेगा। जैसा कि दोस्तों centrifugal के सारे कंपोनेंट क्लीन हो गए हैं, अब चलते हैं इसकी असेंबली कर लेते हैं। असेंबली में सबसे पहले हम इसका पेपर इंसर्ट करेंगे इसके आउटर केसिंग में। तो पेपर हमारा तैयार है, इसको सबसे पहले इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे और इसके बाद लगाई जाएगी इसकी सेपरेटर प्लेट। सेपरेटर प्लेट के ऊपर में ओरिंग लगाई जाएगी। उसके बाद रोटर को इंसर्ट कर दिया जाएगा। रोटर इंसर्ट करते समय ध्यान रखना है इस पे लगे हुए एरो मार्क को ऊपर लगी हुई हाउसिंग के एरो मार्क को आमने सामने रखना होता है। एरो मार्क प्रॉपर मैच करने के बाद इसका नट लगा दिया जाएगा। नट को पहले हैंड टाइट कर लेते हैं, उसके बाद इसको केवल 90 डिग्री टाइट करना रहता है स्पैनर की मदद से, यानी ओवर टाइट नहीं किया जाता है, hand tight plus 90 degree tight किया जाता है।
Centrifugal filter की असेंबली हो चुकी है। अब इसको ले चलते हैं हाउसिंग में इंसर्ट कर देते हैं। रोटर का निचला शाफ्ट इसके बुश में इंसर्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद इसका टॉप कवर लगा दिया जाएगा। टॉप कवर में लगा हुआ बुश जो है ऊपर वाले शाफ्ट को सपोर्ट करेगा। कवर को लगाने से पहले इसकी ओरिंग की कंडीशन देख ली जाती है। अगर ओरिंग डिफेक्टिव है तो उसको रिप्लेसमेंट कर दिया जाता है, अदरवाइज़ इसका टॉप कवर लगा करके क्लैंप द्वारा टाइट कर दिया जाएगा। क्लैंप लगाने के बाद में इसकी असेंबली का कार्य समाप्त हो जाएगा। वैसे दोस्तों इंजन में फिल्ट्रेशन के लिए इसके Oil filter लगे रहते हैं, लेकिन ये एक एडिशनल filter होता है। इसको लगाने के बाद जो हमारा ऑयल रिप्लेसमेंट का इंटरवल टाइम होता है वो मल्टीपल हो जाता है। माना किसी इंजन का जो ऑयल रिप्लेसमेंट होता है वो 300 घंटे के बाद होता है। अगर उसके साथ में centrifugal filter लगा हुआ है तो उसका जो ऑयल रिप्लेसमेंट पीरियड होगा वो 500 घंटे हो जाएगा। अगर किसी इंजन में ये filter नहीं लगा हुआ है, इसको इसकी किट के साथ परचेज करके लगाया जा सकता है। और centrifugal filter की क्लीनिंग में बहुत ही नॉमिनल एक्सपेंसेस आता है। खाली हमको एक ओरिंग और इसका पेपर रिप्लेसमेंट करना होता है। तो दोस्तों centrifugal filter की सर्विसिंग का कार्य समाप्त हो चुका है। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबा दें। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद।